आज तक रेटियो सुनता है सारा जहां स्क्रॉल करते हुए अखबार में छप एक सरकारी विग्यापन पर पहुंच जाता है तो पढ़ता है माई डियर लेबरेट्स गवर्मेंट स्टेंड्स लिए दियो उसकी रुलाई फूट जाती है हाई, इन दीज चैलेंजिंग टाइम्स एक तरफ मजदूर और दूसरी तरफ ये भाषा हालात आपको काल्पनिक लग रहे होंगे लेकिन हमारी कल्पना सरकार की कल्पना के साथ ताल से ताल मिलाकर खड़ी है हम उसी धरातल पर आपको लिए जाना चाहते है जिस धरातल पर वो सरकारी बाबू रहता है जिसने सरकार को ये सलहा दी कि मजदूरों के लिए विग्यापन चपवाना तो अंग्रेजी में चपवाना कितना भला इंसान है चाहता है कि मजदूर भी अंग्रेजी पढ़े खुद को अंग्रेजी में संबोधित होता हुआ महसूस करे कोई उसे जाकर बताए के रे मजदूर तेरे लिए सरकार बहद्दूर ने अंग्रेजी में कहीं कुछ छपवाया है और तू बैठा चपल की बद्दी में डोरी लपेट रहा है आज से पहले मुझे लगता था कि सरकार और आवाम में कुछ समवाध हिंता आ गई है लेकिन गलती मेरी थी मैं ही नहीं समझ पाया कि समवाध तो हो रहा है मगर भदर लोग की भाशा में हो रहा है वहां तक तो मुझे अग्यानी की नजर ही नहीं पहुँची थी मगर फिर आज सुभा मेरी आखें खुल गई मेरे हाथ में अंग्रेजी अखबार था अखबार में एक विग्यापन था और विग्यापन में जो कुछ था उसने मुझे हैसास कराया कि कुरोना काल में मजदूरों का सरकार पर भरोसा बढ़ा हो ना बढ़ा हो पर सरकार का मजदूरों पर भरोसा पूरा है उसे और उसके बाबूओं को यकीन है कि हमारा दिहाडी मजदूर सुभा सुभा जब एक हाथ से डाल भात का नाश्ता कर रहा होता है तब दूसरे हाथ से अंग्रेजी अखवार के पन्ने भी पलटता है ये खूबसूरत यकीन ही तो है जिसके बूते किसी सरकारी अफसर ने प्रवासी श्रमीकों के लिए विग्यापन च्छपवाया है विग्यापन में खुछ खबरी है श्रमीकों के लिए चिंता है खाने पेने की विवस्था की सूचना है लेकिन विग्यापन बस अंग्रेजी में है अब ये सर्वे तो कहीं उपलब्द नहीं है कि देश के कितने मज़दूर अंग्रेजी में दक्ष है मगर यदि किसी सरकारी अफसर ने छपवाया है तो सोच कर ही छपवाया होगा उसे सोचने की तनखों मिलती है सोचने में बाधान आये उसके लिए मजबूत दीवारों से घिरे बंगले मिलते हैं सोचने विचारने के भारी भर कम काम में कोई घरेलू काम व्यवधान न डाले सो सेवक भी मिलते हैं और जीवन भर इतना सोचने के बाद जब रिटायर होता है तो पेंशन भी मिलेगी अब वो सोचने का अती महत्वपून कारे करता है तो किसी देसी भाषा में करता होगा मुझे शक है सो जिस भाषा में करता है चाहता होगा उसी भाशा में संप्रिशित कर दे खैर भाई साब करुणों के विग्यापन की डोली में बैठके जो खबर आई वो ये है कि नरेगा स्किम में पूरे 20 रुपए रोज के बढ़ दे हैं ना एक पैसा कम ना एक पैसा जादा सौ दिन साल के रोजगार का हिसाब जोडें तो अब एक नरेगा मजदूर को 2000 रुपए सालाना ज्यादा मिलेंगे और ये बात सरकार का बाबू माई डियर माईगरंट लेबरर्स एंड डेली वेज अरनर्स को बताना चाहता है अब हो सकता है कि आपने भी बाबू दिमाग का वर्दान पाया हो सोचने की बिमारी के शिकार हो आपने दूर की चड़िया मारी हो ये सोच कर कि जरूर ये विग्यापन सरकार ने मजदूरों के लिए नहीं छपवाया हो सकता है अंग्रेजी पड़े लिखे लोगों के लिए छपवाया हो कि भाई वो भी हमारे प्रयास जाने है लेकिन नई यहीं तो कैच है भाई साथ दिग्यापन की भाषा देखिये क्या लिखा है Dear daily migrant laborers and daily wage earners The country stands with you यानि सरकार full to shingleish में सीधे मजदूरों से मुखातिब है और ऐसी और भी पंक्तियां है जिसने ऐसी सारी गलत फैमी धुआ कर दी कि मजदूरों के लिए किया जा रहा काम किसी और को बता कर impress किया जा रहा है बहुत मुम्किन है कि किसी सरकारी बाबू की कलपना में प्रवासी मजदूर अंग्रेजी का बढ़िया जानकार होता है और वो जानकार है तभी तो अंग्रेजी विज्यापन से जानकारी लेकर अपने PC, Laptop, Tab से नरेगा में रेजिस्ट्रेशन भी करेगा जैसा कि विज्यापन दाता बाबू ने विज्यापन में चाहा है अब देखे सरकारों की अपेक्षा का आस्मान तो इतना ही उचा है मजदूर छूने को राजी नहीं तो कोई क्या करे कभी कहीं किसी पुरानी किताब में पढ़ा था कि गाउं की कच्ची दिवार पर साक्षर्ता के नारे भी अंग्रेजी में लिखवाए जाते थे आज सुबह सुबह देख भी लिया कि विडम बनाएं कच्ची भीद पर ही नहीं यदा कदा अखवारों में भी उतरती है उस विज्यापन के अंत में लिखे भावुक आहवान पर तो किसी का भी दिल भराए फिर मजदूर का क्यों नहीं भरेगा जिसका पूरा जीवन पीडा का दस्तावेज है अफसर बाबु ने आंगल भाशा में लिखवाया है देश तो मजदूरों के साथ है देश चलाने वाली सरकार भी है लग रहा है सरकार चलाने वाला अफसर भी है लेकिन अंग्रेजी में हो सकता है अंग्रेजी में दिया गया साथ उस साथ से ज़्यादा मजबूत हो जो हिंदी में दिया जाता है बोलते बोलते एक पुराने हिंदी गानी की लाइने याद आ रही है उसमें दिलीब कुमार कह रहे थे लीडर लोग की उँची बातें क्या समझे तुम नीचा इसे लीडर रहने दीजिए या अफसर से रिप्लेस कर लीजिए महसूस कुछ वैसा ही करेंगे नितन ठाकुर आज तक रेडियो आज तक रेडियो सुनता है सारा जहां